Hey guys, welcome back to our channel RoliFactsAndMotivational. आजकल एक news है जो बहुत ही जोरों शोरों पे वायरल हो रही है। जी हाँ, अमेरिका के एक मशहूर सिंगर हैं justin bieber, जिन्होंने एक बंदर की फोटो खरीदी है, वो भी 500 Crore रुपए में। जी हाँ, आपको सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि एक बंदर की फोटो, ये कैसी फोटो है जिसको 500 Crore रुपए में justin bieber ने खरीदा। आइए क्या है पूरी बात ये जानते हैं। आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि एक बंदर है जो कि लगातार उसकी शक्ल बदल रही है, लगातार इस फोटो में चेंजेस आ रहे हैं और आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये ऐसा कैसे हो रहा है। तो आइए आपको बताते हैं। दरअसल ये एक व्यक्ति है जिसने एक बंदर का मुखौटा पहन रखा है और ये तकरीबन दस हजार रूपों में अपना मुंह बदलता रहता है, यानी कि ये जो है दस हजार शक्लें बनाता रहता है, अलग-अलग शक्लें बनाता है। जिसको खरीदा है justin bieber ने, वो भी 500 Crore रुपए में। यही जो बंदर दस हजार तरह की शक्लें बनाता है, यही शक्लें बिकी हैं 500 Crore रुपए में। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो तस्वीर है ये आखिर बिकी कैसे होगी, इसे खरीदा कैसे गया होगा। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये तस्वीर सिर्फ ऑनलाइन तरीके से ही खरीदी जाई गई है। इसे इसकी कोई भी हार्ड कॉपी नहीं है, इसका प्रिंट आउट कहीं पर भी नहीं है, ये सिर्फ ऑनलाइन ही अवेलेबल है। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे तो क्या इसको हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लगा सकते हैं? तो जी हाँ, आप सही हैं, इसको आप सिर्फ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर या लैपटॉप के वॉलपेपर पर सेट कर सकते हैं। ये आपको ऑनलाइन ही मिलेगा, इसकी कोई भी कॉपी नहीं मिलेगी आपको। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये ऑनलाइन ही क्यों मिलेगा, इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है एनएफटी। जी हाँ, एनएफटी। एनएफटी यानी कि नॉन फंजिबल टोकन। अब ये नॉन फंजिबल टोकन क्या है, आइए ये समझाते हैं। केविन मैककॉय नाम के एक व्यक्ति हैं जिन्होंने एनएफटी का आविष्कार किया। एनएफटी आज वर्तमान समय में मिलियंस ऑफ डॉलर का व्यापार भी कर रही है। आइए जानते हैं कि आखिर ये कैसे काम करती है। एनएफटी के दो टर्म हैं, नॉन फंजिबल और फंजिबल। इसको इस तरह से समझ सकते हैं एक उदाहरण के तौर पे कि मान लीजिए आप किसी भी अपने आदर्श से, जो आपका आदर्श हो या जिसको आप पसंद करते हो, आप उससे मिलने जाते हैं और मिलने जाने पर वो आपको ऑटोग्राफ देता है। मान लीजिए कि आप अमिताभ बच्चन जी से मिलने गए और उन्होंने आपको ऑटोग्राफ दिया, तो जिस पेपर पर या जिस हैंकी पर उन्होंने ऑटोग्राफ दिया या पेन पर ही दिया, तो उसको आप संभाल कर रखेंगे, उसको आप किसी से भी एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो आपके लिए एक बेहद ही कीमती सामान बन जाता है।
और ये एक ऐसा सामान बन चुका है जिसे कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता, एक्सचेंज नहीं कर सकता, ना तो ये बिक सकता है और ना आप इसको किसी भी कीमत पर, चाहे कोई कितना भी रुपया देने को तैयार हो, आप इसको उसको देंगे। तो इसी को कहते हैं नॉन फंजिबल। और फंजिबल वो है जो आसानी से आप किसी को दे दें, किसी दूसरी वस्तु के साथ उसका एक्सचेंज कर लें, उससे आपको कोई फर्क ना पड़े, क्योंकि वो उस पर किसी के ना तो साइन है ना तो ऑटोग्राफ है, वो आपके लिए सिर्फ एक सामान है, इसलिए उसको नाम दिया गया फंजिबल। आइए अब जानते हैं कि आखिर ये फंजिबल टोकन क्या होता है। इसको समझते हैं एक उदाहरण के तौर पे कि मान लीजिए मेरे पास कोई जानकारी है, तो उस जानकारी को मैंने पेपर पर न लिख करके उसको ऑनलाइन किसी टोकन या कोड में कन्वर्ट कर दिया, तो इसको जो मैंने टोकन या कोड में कन्वर्ट किया है, इसको कोई अदर पर्सन अगर देखता है या लेना चाहता है तो उसको उस टोकन या कोड के साथ वो जानकारी भी मिल जाएगी जो कि मेरे पास थी। इसी को कहते हैं फंजिबल टोकन। अब ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि शुरुआत में जो आपने एक बंदर देखा था, क्या वो भी दुनिया में एक ही पीस है, उसकी भी कोई कॉपी नहीं है? तो आप सही हैं, जवाब है हाँ। जी हाँ, वो बंदर भी वन पीस है, उसकी कोई भी दूसरी कॉपी नहीं है, वो दुनिया में सिर्फ एक ही है। अब आप अगर उस बंदर को खरीदना चाहते हैं तो आप चाहे 500 करोड़ रुपए ना दे करके सवा पाँच सौ करोड़ रुपए देते हैं, तो इससे फायदा आप सोच रहे होंगे किसको होगा? तो इससे फायदा उसको होगा जो इन सब चीजों का मालिक है, जो इन सब प्लान का मालिक है, जिसने ये सब कुछ बनाया है, वो 10% का फायदा सिर्फ उसी शख्स को होगा। अब आपको स्क्रीन पर एक चित्र दिखाई दे रहा होगा जिसका नाम है ऑक्टोगन्स। इसका सेंटर यानी कि केंद्र एक ही जगह पर है। इसी प्रकार नॉन फंजिबल में भी आपको बताया है कि क्वांटम होता है जिसका भी सेंटर एक ही जगह पर होता है। क्वांटम जिसको कि दोबारा नहीं बनाया जा सकता है, जो एक ही तरह से बने होते हैं, या तो कोडिंग से या तो किसी विशेष प्रकार से बनाए गए होते हैं। इनको कोई और ना ले सकता है ना तो बना सकता है। अगर उसको लेना होगा तो कोड के माध्यम से ही उसको ले सकेगा। जिस तरह से लोग क्रिप्टो करेंसी को खरीद रहे हैं, उसी तरह से एनएफटी का भी लेन देन चलन जोरों शोरों पर है। इसे भी लोग बहुत खरीद रहे हैं, बहुत पसंद कर रहे हैं। आशा है आपको मेरे द्वारा दी हुई ये सारी जानकारियां पसंद आई होंगी और रुचिकर भी लगी होंगी। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को Like, share और Subscribe भी करें। हम आगे फिर मिलेंगे एक नए video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।